दोस्तो आपका हरदिक स्वागत है दोस्तो हमाँच बात करने बाले आज के मीन रासी फल के बारे में कि आज का दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर महत्पुन रासी फल पहुंच सके चले दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आप की रासी वालों का आज का दिन दोस्तों आज आपके कुछ दिनों से रुके वे अधूरे कारिय पूरे होने की संभावना प्रबल हो रही है और साथ ही कारियों में सफलता और यस की प्राप्ति होने से आपके कारियों में कुछ सुधार आएगा आपका ध्यान कुछ नई योजनाओ उल्लागो करने में भी आज रहेगा भारी उतार चड़ाओ और उल्जहनों के बावजूद पराक्र में व्रद्धी होने के योग बन रहे हैं आज समझ चाएं आपकी काफी हद तक हल हो जाएंगी और ओफिस में आज काम की अधिकता रहेगी प्रंतु वातावरन आपके अनुकूल रहेगा तथा आपके साथी आपका सहीयोग करेंगे साइकाल के समय परिवार के साथ काफी हर्स्पून और आनंदायक रहेगा और पच्चे आग्याकारी रहेंगे यात्रा का विशेश योग है सावधानी रखें अधिक दूरी की यात्राओं से दूर रहें अधिक यात्रा ना करें और आज पती पत्नी के संबन्द मदूर होंगे पत्नी के स्वास्त को लेकर आप चिंतित भी रहेंगे साथी माता पिता का असिरवाद और सहीयोग आज आपको अवशे ही मिलेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है आज बिजनेस और केरियर को लेकर आपका मन बहुत परिसान रह सकता है इससे मन में एकांत की भावना और अकेलेपन का ऐसा जागरित हो सकता है इसे खुज पर हवी ना होने दे वरना इसके उपर नकाराथमक प्रभाव पढ़ सकता है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आज आपके मान सम्मान मिव्रदी के योग बन रहे हैं आपको बहुत दिक और धार्मिक विश्योग पर चर्चा करना आज पसंद रहेगा संतान पक्ष से कोई सुबसमाचार भी प्राप्त हो सकता है भाई बेनो के रिष्टे और अधिक अच्चे हो जाएंगे जीवन साती का सहयोग मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपका विवसाय कैसा रहेगा आज यात्रा से लाब के योग हैं, प्रिंतु यात्रा से आपको सावधान भी रहना होगा आज आपका रुकावा और फसावा धन आपको वापिस मिल सकता है मेहनत करने से सभी कारिये बन सकते हैं धलाब होगा, व्यापार में बड़ोतरी हो सकती है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में आज गिरस्त जीवन में खुशनुमा गिरस्त जीवन को खुशनुमा बनाने के आप कोसिस करते होई नजर आएंगे जो लोग साधी सुधा हैं वो अपने गिरस्त जीवन को लेकर काफी खुशन जर आएंगे जबकि प्रेम जीवन में समय बितार हैं लोग थोड़े परिसान हो सकते हैं दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में आज स्वास्त समस्यां समाप्त हो जाएंगी आपका स्वास्त उत्तम रहेगा थोड़ी बहुत समस्या और परिसानी उत्पन हो सकती है आज घर के बुजूर्गों की सिहत को लेकर भी आज परिसानी उत्पन हो सकती है उन्हें लेकर कुछ मानसिक धनाव बढ़ सकता है इसलिए आपनी अमित योग करें, वियायाम करें, प्रणायाम करें और सुष्त रहें